कुमी जैसे क्रश्णा सामी जार निकाल दिया था स्ट करके थोड़ा हमने जा रही हूं मेरे का बहुत ज्यादा दूपी है आज तो आज हम लोग पिचन देने खाने वाले हम लोग फ्रेश फ्यूद करते हैं जब निद आज चल रही है थोड़ी किचन की साफ सफाई ये देखो नाश्ते का खाना है वह साफ करना है और मुमी यापर नाश्ता कर रहे है गुद मॉर्निंग मुमी जैसे क्रश्णा और पापा इस जिजर उसक्या न्यूज देख रहे है गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग और हमारा स्कुबी क्या कर रहा है आराम फर्मा रहा है तो भी फिर सचा कि ये खान ये सब भी निकाल दे तो साफ हो जाए अभी होड़ी का ये बाजुआ है लोगने तो है ना वोली के पहले हुआ क्या बोलते है उसको वोली का सामी जाल निकाल दिया था वोली के पहले अभी वोली तो पुरी हो गई तो इसलिए हम लोग भी निकाल रहे है कि अभी बारा बज गए और रस्वय भी बन चुकी है और यहां पर अथाना भी रेडी कर दिया है ये बुला वो भी अभी पगहर ना है थोड़ा और यहां पर पूरे साल की चटनी चीली जा रही है तो इसको क्या बोलते हैं मौन दिया जा रहा है और इतर स्पूगी को कुछ क्या है इसके टोई यहां पर है इतर इसलिए बोल रहा है लोग पूरे साल चोटन के लिए इसके मौन दिया जा रहा है तो अब्स करके थोड़ा हमने जा रही हूं मेरे काकेशी सासो के वहाँ पर कुछ स्टिचिंग किया था तो उसकी सिलाई भी बाकी है देने के लिए तो वहाँ पर जाड़े वो भी तो मैं आगई हूँ अभी मन्दीर और ममी गए है मैं जग सिलाई के पैसे और वहाँ पर उसको कुछ काम था तो वो देने के लिए और भी मैं आई हुँ यहाँ पर हवेली बेठकजी दर्शन करने के लिए और कुछ काम भी था साथ में शामको पानिपुरी का प्रोग्राम है तो पुरी भी लेनी थी मुझे तो भी मैं आ गई हुँ हवेली दर्शन करने के लिए इतने सुंदर दर्शन है आज के कि दर्शन करके बहार दिया गई और अभी जा रही हो पानिपुडी का साहन देने के लिए बहुत ज्यादा दूपी है आज बहुत ही गर्मी है आज सूरत में तो आज गर पर पानिपुरी बनिये तो यहां पर रख दिये तूकि यहां पर पवन आता है आज हम लोग पिचन में खाने वाले पापा अपनी की पर नहीं खाने वाले हैं हम लोग साथ बेटकर इगर खाने वाले आज तो आज पानिपुरी का पोग्राम है जोहर सेवपुरी तो सब लोग खाने के लिए एक साथ में बेट गए अब चैलेंज करने का है पर चैलेंज करने का नहां बोल रही है अब यहां सेवपुरी बन रही है पानी पुरी और यहां पर मसाला पुरी बन रही है अब यहां पानी पुर्म बना बनागे खा रहा है और यहां पर चूर्मा पेल चल रही है कि लुप की कुरी खाई जा रही है बहुत दिखा लगा इसलिए तो भी में जा रही हूं नीचे थोड़ी फ्रेश होगा खाने के लिए मेरा रोज का रूटीन बन गया है स्कूबी जब से आया है तब से शाम रात को नव बजे से ग्यारा बजे तक हम लोग नीचे ही रहते ब तो अभी 11 बजने आये है और हम लोग टेटी लेके बैठ चुके है अभी सोने से पहले कुछ फूट खाना चाहिए खाना तो नहीं चाहिए लेकिन हम फिट भी खा रहे तो अभी मुझे निंदर भी बहुत आ रही है तो मेरा लोग यही परेंड करते तो मेरी चैनल लाइक क शेयर करो और सब्सक्राइब करो धेसरा प्यार करो थेंक यू गूनाइट बाइबाए